Hello students, welcome back to my channel Smart Study. Students, आज हम डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन की तरफ से दी जाने वाली वर्कशीट नंबर 32 करेंगे, जो कि class 8 की है और सब्जेक्ट है सोशल साइंस हिस्ट्री। ये worksheet 8 फरवरी 2021 की है। तो आइए शुरू करते हैं आज की वर्कशीट। वर्कशीट शुरू करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आइए देखते हैं आज की worksheet, the making of nation movement 1872-1947। The advent of the Mahatma Gandhi. After successfully leading the non-violent protest against recent restriction in South Africa, Gandhi ji returned to India in 1915. देखो क्या कहा जा रहा है कि, अ, साउथ अफ्रीका में उनके नॉन वायलेंट प्रोटेस्ट के सक्सेसफुल होने के बाद में गांधी जी 1950 को इंडिया रिटर्न हुए। He spent his first year in India traveling throughout the country, understanding the people and their need and overall situation. तो उन्होंने फर्स्ट ईयर जो यहाँ इंडिया आने के बाद अपना जो पहला साल था पूरा ट्रैवलिंग में, पूरी कंट्री में ट्रैवलिंग में बिता दिया और अंडरस्टैंड किया कि पीपलों को, जो पीपल लोग रह रहे हैं उनको क्या नीड है, किस चीज़ की ज़रूरत है और किस चीज़ की सिचुएशन से वो गुजर रहे हैं, उनको क्या प्रॉब्लम है। लोगों को समझने के लिए उन्होंने पूरा एक साल वहाँ पर घूमते घूमते मतलब ट्रैवलिंग करते हुए बिता दिया। उसके बाद देखो क्या कहा जा रहा है, His earliest invention in the local movement were the Champaran for indigo planter in 1917, Kheda in for peasant in nine, eighteen, 1918 and Ahmedabad for mill workers in 1918. देखो क्या कहा जा रहा है, जो उनके अर्लियर मूवमेंट जो उन्होंने लिए थे, जो उन्होंने जैसे स्थानीय आंदोलन जिसको हम कहेंगे कि लोकल, जिसको हम क्या कहेंगे लोकल मूवमेंट जो उनके थे, तो सबसे पहले चंपारण था फॉर इंडिगो प्लांटर्स 1917 में। उसके बाद में एक खेड़ा उन्होंने दिया था पीसेंट, मतलब जो वहाँ के किसान थे वो जो टैक्स बहुत ज़्यादा लगा दिया गया था उसके अगेंस्ट उन्होंने एट नाइनटीन एटीन में क्या किया था, अगेंस्ट उन्होंने मूवमेंट शुरू किया था। उसके बाद अहमदाबाद में मिल वर्कर और मिल वर्कर के लिए, वर्कर्स के लिए, मजदूरों के लिए उन्होंने 1908 में क्या किया था। ये सब उन्होंने शुरुआती उनके आंदोलन थे, शुरू शुरू में जो आंदोलन किए थे उन वो ये थे। उसके बाद बिटवीन 1919 एंड 1992 ही ऑर्गेनाइज्ड मैनी मोर मूवमेंट। उसके बाद 1919 से लेकर 1922 तक उन्होंने बहुत सारे मूवमेंट में पार्टिसिपेट किया। न, उसके एग्जांपल जैसे the Rowlatt Satyagraha, Khilafat against and non cooperation movement. देखो इतने सारे जो अलग अलग मूवमेंट थे या जिसे हम क्या कहें अलग अलग आंदोलनों में भी उन्होंने क्या किया, पार्टिसिपेट किया। तो आइए देखते हैं रोलेट मूवमेंट क्या है, सत्याग्रह क्या है। Rowlatt Satyagraha 99 British government passed a Rowlatt Act which was aimed to the curb the fundamental rights such as the freedom of expression and strengthen police power. देखो क्या कहा, 99 पे ब्रिटिश गवर्नमेंट ने क्या किया, एक एक्ट पास किया, रोलेट एक्ट पास किया, जिसका एम क्या था, जो फंडामेंटल राइट होते हैं बोलने की, जो कहते हैं फ्रीडम हो या कोई एक्सप्रेशन की फ्रीडम हो, उसको उन्होंने क्या कर दिया था, रोक दिया था। तो रोलेट एक्ट क्या करता है कि रोलेट एक्ट में क्या कहा गया था कि जो बोलने की स्वतंत्रता है उसको छीन लिया गया था, अपनी बात को एक्सप्रेस करने की जो स्वतंत्रता थी, फ्रीडम थी, उसको छीन लिया गया था और पुलिस के पास में ज़्यादा पावर दे दी गई थी।
गांधी जी आस गांधी जी भी इसके अगेंस्ट थे। Gandhi ji asked the Indian people to observe April six ninety nine as day of non violent opposition opposition to the act as a day of humiliation and prayers and number of the demonstration and the hartals were observe. अब देखो क्या कहा जा रहा है कि अब गांधी जी भी क्या थे इसके अपोज, मतलब उनको भी ये बात अच्छी नहीं लगी थी कि किसी का हम राइट कैसे, जो फंडामेंटल राइट्स है उसको कैसे छीन सकते हैं, उस पर कैसे रोक लगा सकते हैं। तो इसके लिए सिक्स अप्रैल नाइनटीन नाइन में गांधी जी ने नॉन वायलेंट ऑपोजिशन, मतलब नॉन वायलेंट एक आंदोलन शुरू किया, जिसके अंदर उन्होंने क्या कहा, जितनी भी मतलब अत्याचार हो रहे हैं उसके अगेंस्ट उन्होंने बिना जिसे अहिंसा कहेंगे, मतलब जिसमें हिंसा नहीं होगी, इस तरह का एक आंदोलन शुरू किया। It turned out to be the first all Indian struggle against the British government, although it was restricted in cities. अब देखो ये क्या हुआ, एक फर्स्ट, अभी तक तो छोटे-छोटे यहाँ पे हमने देखा कि छोटे-छोटे क्या हो रहे थे, एक मतलब जो आंदोलन चल रहे थे, लेकिन ये क्या हुआ, first all India struggle against to British rule के अगेंस्ट पहला ऐसा इंडियन स्ट्रगल माना गया। लेकिन इसकी भी एक रिस्ट्रिक्शन थी कि ये सिर्फ सिटीज़ तक पहुंचा, अभी शहरों तक ही, जो बड़े-बड़े सिटीज़ थे वहीं पहुंचा, गाँवों तक नहीं पहुंचा। ठीक है, उसके बाद देखो क्या कहा गया है, government use brutal means to the suppress them. मतलब गवर्नमेंट ने क्या किया, ब्रूटल मतलब कि उसको सप्रेस करने के लिए हिंसक, मतलब कि जिससे क्या होता है ना कि उसको दबाने के लिए फोर्सफुली उसको दबाना चाहा कि इस जो ये लोग खड़े हो रहे हैं आंदोलन करें, इसको किसी ना किसी तरह से रोक दिया जाए। ऑन अप्रैल थर्टीन, अब इसके लिए देखो क्या किया, April thirteen ninety nine on the occasion of the Baisakhi, British general Dyer open up five without any warning to the peaceful gathering in Jallianwala Bagh. Numerous people including old and even young children die in this massacre. देखो क्या कहा गया है, ये सब आपने ज़रूर सुना होगा, जलियांवाला बाग हत्याकांड, ये सब आपने, आप सबको इसके बारे में नॉलेज होगी। तो अब उस पर क्या कर दिया गया था, क्योंकि लोगों को बोलने की स्वतंत्रता हटा दी गई थी कि लोग इकट्ठे नहीं होंगे, बोलेंगे नहीं। तो थर्टीन बैसाखी का दिन था, थर्टीन अप्रैल नाइन्टी नाइन की बात हो रही है यहाँ पे। तो बहुत सारे लोग जलियांवाला बाग जो है वहाँ पर अमृतसर में है ये, वहाँ पर सब मीटिंग कर रहे थे किस तरह से क्या किया जाए। तो पीछे से उनके क्या है, ब्रिटिश जनरल डायर आए, उन्होंने क्या किया, मेन डोर से आके बाकी सारे दरवाजे बंद कर दिए, अपनी पूरी जो पुलिस सेना थी उसको ले आए और, और गोलियों की बौछार कर दी, मतलब बहुत सारी गोलियाँ चला दी, जिसमें बहुत सारे बुजुर्ग लोग थे, ओल्ड मैन थे, बच्चे थे, सबके सब क्या हो गए, डायर हो गए। On on learning about the measures, Rabindranath Tagore express his pain and anger to the country and renouncing his knighthood. देखो क्या कहा जा रहा है यहाँ पे कि अब इससे क्या हुआ, जो रविंद्रनाथ टैगोर है, बहुत भारतीयों को, बहुत जो इंडियंस हैं उनको बहुत धक्का लगा और बहुत एंगर हुआ, बहुत पेन हुआ उनको इससे। और उन्होंने क्या किया, उन्होंने अनाउंस किया कि जो भी उनको नाइटहुड, उनको एक प्रेज मिला गया था, एक अवार्ड मिला गया था, उसको उन्होंने रिटर्न कर दिया। ठीक है, उसके बाद देखो क्या कहा गया है, the Khilafat agitation and the call for non cooperation movement.
After the defeat of the Turkey in the First World War, the British imposed a harsh treaty on the Turkish Sultan who was considered in the Khalifa of the Muslim all over the world. अब देखो क्या कहा जा रहा है कि आफ्टर द जब फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुआ था तो उसमें टर्की की जब हार हुई थी तो टर्की के जो मेन रूलर थे, तुर्की सुल्तान थे, जो जिन्हें खलीफा कहा जाता है मुस्लिम वर्ल्ड का, जिसे क्या कहा जाता है, खलीफा कहा जाता है, उनसे उनके सारे राइट को क्या कर लिया गया था, छीन लिया गया था। This anger the Indian Muslim also were already infuriated in the British due to the Jallianwala Bagh mission. अब देखो क्या कहा जा रहा है, जब ये वाली बात हुई इसके साथ साथ में जो इंडियन में जो इंडिया में जो मुस्लिम थे, इंडियन मुस्लिम थे, वो तो पहले ही गुस्सा थे। मतलब एक तो ये उन्होंने जो तुर्की सुल्तान थे, उनके खलीफा जो थे, उनसे राइट छीन लेते, उसके अलावा जलियांवाला जो बाग वाली जो हत्याकांड हुई थी उनसे वो और भी ज़्यादा एंगर हो गए। The leader of the Khalifa movement Muhammad Ali and the Shaukat Ali Shaukat Ali started agitations against the British to restore the power of the Turkistan ruler of Khalifa. अब देखो, अब इसके लिए क्या किया, खलीफत जो खलीफत मूवमेंट था वो शुरू हुआ, जिसकी हेड कौन बने, मोहम्मद अली एंड शौकत अली। उन्होंने स्टार्ट कर दिया, इसके खिलाफ एक आंदोलन स्टार्ट कर दिया जिसे खिलाफत आंदोलन कहा जाता है या खिलाफत मूवमेंट कहा जाता है, जो जिसमें उनका मेन जो उद्देश्य था या मेन जो था वो क्या था कि जो उनके खलीफा है उनको वापस उनकी पावर दे दी जाए। Gandhi ji support their call, Gandhi ji ने भी इसको खिलाफत आंदोलन को सपोर्ट किया and agreed the urged Congress to campaign engaged, और उन्होंने जो कांग्रेस थी उसे भी अपने साथ शामिल करने के लिए कहा कि उन्होंने वो भी क्या करे, पंजाब जो पंजाब के साथ रोंग हुआ था, जलियांवाला बाग जो हत्याकांड हुआ था उसमें सब हेल्प करे एंड मतलब उसके लिए विद्रोह करे और the Khilafat wrong and the demand for Swaraj, और स्वराज की डिमांड करे। तो देखो हुआ क्या, ये जब एक तरफ से मुस्लिम गुस्सा हो गए थे, है ना, क्योंकि उनके खलीफा को उन्होंने पावर छीन ली थी, उसके अलावा जलियांवाला बाग हत्याकांड हुई थी, तो गांधी जी ने इन दोनों को ही सपोर्ट किया। क्यों? क्योंकि वो भी अंदर से गुस्सा थे कि जो पंजाब के साथ रोंग हुआ है, जो खिलाफत के साथ रोंग हुआ है, उन सबसे गुस्सा थे। इसके अलावा वो क्या चाहते थे, डिमांड फॉर स्वराज, और स्वराज की मांग को वो चाहते थे। तो अब हम करते हैं इसके क्वेश्चन आंसर। बहुत आसान है वर्कशीट, बस थोड़ी समझनी है बेटा, ठीक है। तो आइए करते हैं इसके question answer. Mention some of the earliest invention in the Gandhi ji in local movement after coming back to the India. तो इंडिया आने के बाद उनके क्या स्टार्टिंग के क्या जो स्थानीय लोकल जो हम कहेंगे लोकल जो इन्वेंशन थे या जो लोकल उनके मूवमेंट थे उनके बारे में बताना है। तो यहाँ पे लिखा गया है बेटा, आप हिज की जगह गांधी जी लिख लीजिएगा, यहाँ से लेके यहाँ तक आ जाएगा आंसर नंबर वन, ठीक है, जिसमें चंपारण आ जाएगा, खेड़ा आ जाएगा, अहमदाबाद, ये सर जो पूरा आप इसके अंदर इसका आंसर लिख जाएगा। नाइन्टी सेवन में एक चंपारण था, नाइन्टी एट में खेड़ा और नाइनटीन एटीन में अहमदाबाद में जो भी आंदोलन किए थे, तो फर्स्ट का आंसर हो जाएगा। अब हम करते हैं question number two. Why was the Rowlatt Act oppose the Indian leader? क्यों उनको गुस्सा आया था इंडियन लीडर को कि जब वो रोलेट एक्ट अगेंस्ट मतलब रोलेट एक्ट बना था तो जो इंडियन रूलर्स थे उनको क्यों गुस्सा आया था? तो देखो क्यों, क्योंकि उससे क्या था, फ्रीडम छीनी जा रही थी, जो राइट था फ्रीडम का उसको छीना जा रहा था, इसकी वजह से क्या हुआ, जो रूलर्स थे उनको गुस्सा आया। तो यहाँ पे लिख देंगे because nineteen ninety nine British government pass Rowlatt Act which has aim to the curbing the fundamental right as the freedom of expression and the statement the police power. तो ये हो जाएगा answer number two.
अब हम करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री। देखिए क्या कहा गया, What was the Khilafat movement, write the name of the leader. Leader के नेम लिख रहे तो ये हो जाएगा answer number three. The leader of the Khilafat movement was Muhammad Ali and the Shaukat Ali started agitation against the British, restore the power of the Turkish ruler as Khalifa. तो ये हो जाएगा आंसर नंबर थ्री। अब हम करते हैं question number four, why was the call of non cooperation movement given by Gandhi ji? क्यों इसको सही जो उसको बुलाया, मतलब इसमें परमिशन दी या यस बोला नॉन कॉर्पोरेशन मूवमेंट को गांधी जी ने। तो आइए करते हैं इसका आंसर हम क्वेश्चन नंबर फोर। देखिए आंसर क्या हो जाएगा बेटा, Gandhi ji 1920 Gandhi ji launch the non cooperation movement aim to resist British rule in India throughout non violent mean ahimsa. Protest would be refused by the British goods and the adopt the use of non use of good manufacturing locally. The British would have suffering economically if the purchase their good was boycott. देखो क्या कहा जा रहा है यहाँ पे कि गांधी जी ने इसको क्यों सपो-, क्यों इसके लिए एग्री किया या क्यों आह्वान किया इसका, तो जो non cooperation, non cooperation movement aim the resistance British rule in India through the non violence, मतलब बिना वायलेंस के उन्होंने क्या किया था, एक अहिंसा का एक उन्होंने आंदोलन शुरू किया था, जिसमें क्या किया गया, protest would be refuse by the British good, जितना भी ब्रिटिश सामान है उसको उस, उसको लेने के लिए रिफ्यूज कर दिया गया था। Adopt the use of good for manufacturing locally, जो भी लोकल बना होगा उसे ही वो मैन्युफैक्चर करेंगे और उसको ही यूज करेंगे। The British would have suffer economically, अब इससे ब्रिटिश क्या करेगी, इकोनॉमिकली क्या होगी, सफर करेगी if the purchase of the goods were boycott, अगर उनके सामान को बायकॉट कर दिया जाएगा। तो ये हो जाएगा आंसर नंबर फोर। अब हम करते हैं next question, answer number five देखिए, in your opinion why would Gandhi ji support to call Khalifa movement? क्यों उन्होंने खलीफा मूवमेंट को मतलब सपोर्ट किया था, क्यों? क्योंकि वो भी, उनको भी गुस्सा आया था जलियांवाला बाग की जो हत्याकांड हुआ था उससे, और है ना इसकी वजह से उन्होंने इसका सपोर्ट किया कि इससे कि उनको जो क्या कर सके, अगेंस्ट आवाज़ उठाने के लिए कोई खड़ा हो सके ना। तो आंसर नंबर फाइव यहाँ से आ जाएगा, Gandhi ji support their call, मतलब यहाँ पे खिलाफत आंदोलन लिख दीजिएगा आप, Khilafat movement to urge to the Congress companion against Punjab wrong या Jallianwala Bagh and the Khilafat wrongs the demand for Swaraj, ये हो जाएगा आंसर नंबर फाइव। तो बच्चे आज की जो वर्कशीट है वो कंप्लीट होती है, वर्कशीट कंप्लीट करके अपने टीचर से चेक कराइए और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you students.